हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्टुब चैनल में आपका बहुत वस्वागत है मैं आज आपको एक चीज़ सिखाने वाला हूँ कि फेस्बूक पे नए अकाउंट की सरीकी से बनाया जाता है फेस्बूक चलाने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक अकाउंट का होना बहुत ही जरूरी होता है जिसको ओपन करने के लिए एक फॉर्म को फिल अप करना पड़ता है तो सबसे पहले आईए फ्रेंड्स हम अपना फेस्बूक पेज जो है ओपन कर लेते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले यहां पे फर्स नेम लिखा होऊ है सरनेम लिखा हुआ जो है मुबाइल नमबर लिखा हुआ जो बहुत इंप्भाय्ल नमबर जो है तो है ज़िस पासवोर्ट भी दालना चाहिए बद देट लिगा बद भी दालना चाहिए क्योंकि बद डालोगे तो लोगों को अपने बदे कब आता है वो पता चल जाता है तो इस तरीके से हमारे फ्रेंड्स जो रियल लाइफ में विश्क करते हैं उस तरीके से सोशल साइट पे या फेस हम जो है वो में लिख रहा हूं तो आप भी अपना नाम लिख लेजिए ठीक है तो फ्रेंड्स मैंने मेरा नाम लिख दिया है तो आईए हम सेकंड रो में चलिए आते हैं मुबाइल नंबर लिखा हो मुबाइल नंबर कभी भी वेलेट दालना है क्योंकि उसके दूरू तो मैंने यहां पर तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने यहां पर सेकंड रो में जो है मुबाइल नंबर डाल दिया है तो अब यहां पर पास्वर्ट पूछ रहा है पास्वर्ट भी दाल दिता हूं प्रेंड्स मैंने पास्वर्ट भी दाल दिया है यहां पर बद्द्दे को अप्शन पर भी मेंने क्लिक कर दिया है तो इस तरीके से मेरा आध्यसिourdav form फिलप हो चुका है और जेंडर पूछ रहा है जेंडर भी में क्लिक कर दिता हूं गेज़ेंदर पर क्लिक करने के बाद हमारा ओल्मोस्ट फॉर्म फिलप हो चुका है तो फाइनल यहां पर क्रिएट एन अकाउंट लिखा हुआ है तो उसके पर क्लिक कर देते हैं तो फ्रेंड्स मैंने क्लिक कर दिया है तो आप भी क्लिक कर लीजिए फ्रेंड्स देखिए यहां पर जो लिख कर आ रहा है तो फोर नंबर यूर ट्राइंग टू वेरिफाय वाज रिसेंडि यूज्ट वेरिफाय ए डिफरेंड अकाउंट प्लीज ट्राइए डिफरेंट नंबर मतलब यह फ्रेंड्स की मैंने यह नंबर जो मैंने डाला था करता हूं तो ऐसा डिफरेंट नंबर दालना चाहिए कि जो नंबर हमारे फेस्बूप पर यूज नहीं हो पाए जो यूनिक नंबर हो और लिख आए तो फ्रेंड्स मैंने नंबर भी डाल दिया है तो आईये आप फाइनलिए हम क्रेड एन अकाउंट पर चले जाते हैं तो हमारा इसके तुरू जो मैंने एक नंबर डाला है फ्रेंड्स उसके तुरू मेरे पास एक कंफरमेशन कोड आएगा तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए एक option आया है एक message के तुरू मेरे पास कंफरमेशन कोड आएगा तो देखिए जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको message के तुरू में बस confirmation कोड आ गया है तो हम यहां पर message में जाकर के code को यहां पर देख लेना है क्या code है हमारा तो उसके तुरू हमारा account create हो जाएगा यह confirmation code बहुत ही ज़रूरी होता है Facebook account खुलने के लिए confirmation code बहुत ही important है यहां पर लास्ट option जो है continue पर बता रहा है तो continue पर हम क्लिक कर देते है तो friends जैसा कि मैंने आपको बताया कि Facebook account खुलना के लिए एक form को fill up करना पड़ता है तो यह process में चले गया है friends देखिए मेरा account भी open हो चुगा है Facebook पे नया account बना सकते है तो friends आप बताईए कमेंट्स में लिखके मुझे बताईए कि मेरा यह नया वीडियो आपको कैसा लगा और आप मेरे चैनल को ज्यादर स्यादर सब्सक्राइब क थैंक यू सो मच फोर वाचिंग मैं नीव वीडियो